दिस चैले नियूज देखरे सभी दर्शकों का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ शुरता राना पेश हैं आज की मुखे समाचार सबसे पहले शुरुआत करते हैं पंजाब से पंजाब के गाउं को करोना संकरमन रहित बनाने के लिए राजस सरकार ने करोना मुक्पिंड अभ्यान की शुरुआत की है मुख्यमंत्री कैप्टन अमरेंदर सिंग ने संकरमन प्रसार को रोपने के लिए बैठेक में ग्रामीन कोविड विजय कारेकरम की खुशना की उन्होंने कहा कि आशाकारे करता ग्रामीन पुलस अधिकारी और युवा स्वेम स्वेवी इस अभ्यान का हिस्सा होंगे उत्तर परदेश के गाउं में पैदा हुई स्तिती से बचने के लिए पंचाब के मुख्यमंत्री कैप्टन मरेंदर सिंग ने इस जंग में समुदाय के सभी वर्गों को शामिल करने पर जोर देते हुई स्वास्ति और ग्रमीन विकास एवन पंचायत वभा को निर्देश गाउं में सभी भायचारों को लाम बंद करने के लिए बड़े स्तर पर मोहिम शुरू की जाए इस जुरान उन्होंने आदेश थिये कि जन गाउं में सौ फिसदी वेक्सिनेशन पूरी हो जाएगी उन्हें 10 लाक रुपई की ग्रांट जारी की जाएगी जग्राओं की महीने से फर्जी ड्राइविंग लाइसेंस बिखाकर एनराय के घर पर किराय पर रह रहा था बीजीप दिंकर कुपता ने जैपाल भूलर पर 10 लाक बलजिंदर सिंग और बबबी पर 5 लाक जस्प्रीट सिंग और दर्शन सिंग की सूचना देने वाले को 2-2 लाक का इनाम देने की खोशना की है जांच में सामने आया है कि देड़ महीने तक दर्शन के गाउं सहौली के खेतों में बनी मोटर में रहने के बाद जैपाल ने ठिकाना बदल लिया था क्योंकि वहां लोगों को आना जाना जादा था नौकरी के लिए चार जनवरी से डीसी दफ्तर के सामने सड़क पर दिन रात गुजार रहे बेरोजगार, एटिटी टेट पास, अध्यापक यूनियन का गुसाद जमकर फूटा पंजाब भर से पहुँचे सैंकडो बेरोजगारों ने क्याबिनिट मंत्री वजय इंद्र सिंगला के निवास की और पूछ किया जहां तैनाथ पुलिस बल ने 8 फीट उंचे बैरिकेड लगा कर रोका लेकिन बेरोजगारों ने चन्द मेंटों में बैरिकेडों को खाड दिया और कोठी से 10 मीटर दूर बैरिकेड पर भारी पुलिस बल ने रोक लिया बेरोजगारों की गुसे को देख प्रशासन ने शिक्षा मंत्री से 24 मय को बैठक का आश्वासन दिया जिसके बाद उनका फुस्सा शान्त हुआ यूनियन के राजय उप्रधान संदीप सामा ने कहा कि रोजगार के लिए चार जनुरी से धरने पर बैठे हैं लेकिन आज मजबूरन संघर्ष करना पड़ा वहीं DSP सत्पाल शर्मा ने कहा कि प्रशासन ने यूनियन को मंत्री से बैठक का समय लेकर दे दिया है पंजाब कॉंग्रिस में कैबिनेट मंत्री चरंजीत सिंग चन्नी से जुड़े मीटू मामले को महिला आयोग द्वारा उठाय जाने के बाद घमासान बढ़ता ही जा रहा है आज तक नीकी शिक्षा मंत्री चरंजीत सिंग चन्नी की सेक्टर दोस्तित कोठी में नाराज मंत्रियों वे विधायकों की बैठक चली पताया जा रहा है कि बैठक में सहिकारिता मंत्री सुकजंदर सिंग रंधावा विधायक परगड सिंग नत्तु राम सुर्जीत धिमान सहित अन्य विधायक शामल हुए बतादे कल पंजाब मराज्यो महिला कमिशन की चेर परसन मनीशा गुलाटी की तरफ से चन्नी के खिलाफ मीटू मामले की फाइल दोबारा खोलने की मांग की गई है अनिशा गुलाटी ने कहा कि अगर इतिकारियों ने इस समन्न में एक हफते में रिपोर्ट नहीं दी तो वे भूख खरताल पर बैट जाएंगी चन्नी के खिलाफ कुछ वर्ष पूर्वेक महिला आई एस अफसर ने मीटू का रूप लगाया था तब भी मामला खुब उचला था लेकिन तब सीम कैप्टन अमरेंदर सिंग ने मामले को संभाल लिया था अब एक बर फिर ये मामला उचला है माना जा रहा है कि ये मामला इसलिए उटा है क्योंकि चन्नी कैप्टन के विरोधी धड़े के नस्दी क्या है अमरित सर के कमबो थाने के अधीन पढ़ते नंगली गाउं में लूट किये खूनी वारदात को अंजाम दिया गया दो नहंग फानेंस कंपनी के करमचारी का हाथ काट कर क्यास शीन कर फरार हो गया ब्याज की किष्टों की रिकवरी करके करमचारी लौट रहा था कि नहंग के वेश में आए बाइक पर सवार दो यूफकों ने फानेंस कंपनी के करिंदों का हाथ काट कर उससे पंद्रा सो रुपई लूट लिए रास्ते से जा रहे लोगों ने जब घाल को देखा तो उन्हों ने किसी तरह उसे अस्पताल में दाखिल करवाया घटना के बारे में पता चलता ही पुलिस ने नाका बंदी गर दी थाना प्रभारी यादवंदर सिंग ने बताया कि अराउपियों की गिरफतारी के लिए छापे मारी की जा रही है करोना की याड में प्राइविट अस्पतालों की लूट पर जलंदर में पहली बड़ी कारवाई हुई है मरीज का करोना टेस्ट किये बगार ही शमशेर अस्पताल में उसका कोविट का इलाज किया जा रहा था यही नही लैवल टू वाले कोविट केर में मरीज को लैवल तीन याना आउक्सिजन सपोर्ट का ट्रीटम Bean देकर मोटा बल बना दिया इस दोरान मरीज की भी मौत हो गई मौमले की शिकायत मिली तो शमशेर अस्पताल की कोविट केर फसिल्टी सस्पेंड कर दी गई अब वो नया मरीज भरती नहीं कर सकेंगे वहीं विस्तरत जांच के लिए 4 सदस्य कमिटी बना दी गई है अब खबरे हो शारपुर से डिप्टी कमिशनर अपनी त्रियात ने बताया कि जिल्टी में कोविट टीका करन वे टेस्टिंग की और कारगर बनाने के लिए मोबाइल क्लिनिकल केर वैन शुरू की जा रही है जो कि जिल्टी के दूर दराज के इलाकों वे शहर में कोविट नाइन त्रिन से बचाव संबंधी टीका करन वे टेस्टिंग को और प्रभावी बनाएगी वे जिला प्रशास्कियों कॉम्प्लेक्स में वर्दमान यौन्स और थ्रेट्स लिमिटेड की और से CSR के अंतरगत जिला प्रशासन को देगे चार वैनों को हरी छंडी दिखाकर रवाना करने के दौरान सबोधित कर रहे थे उन्होंने कहा कि जो लाभारती स्वास्ते केंद्रों पर नहीं पहुंच पाते उनको इन मुबाइल वैनों से काफी रहत मिलेगी इस दुरान उनके साथ तरिक डिप्टी कमिशनर हर्बीर सेंग, वेजिला ठीका करेन अधिकारी डॉक्टर सीमा गर्ग भी मौझूद थे शिफ सेनब बाल ठाकरे पार्टी की एक शिष्ट मंडलने पार्टी के वरिष्ट नेता जवेद खान की अधक्षता में जलाधिश को एक मांग पत्र सौंप कर प्राइविट अस्पतालों के आईसियू में सीसी टीवी कैमरे लगाने तथा उनकी स्क्रीन बाहर लगाने की म साथ ही उन्होंने जिंजिन अस्पतालों में करोना के इलाज होता है वहां भी कैमरे लगाने की मांग की ताकि बाहर बैठे मरीजों के परिजलों की संतुष्टी हो सके हलका चबेवल विधार डॉक्टर राज कुमार ने गाउं काहरी का दौरा किया इस दौरान उन्होंने पीने वाले पानी के ट्यूवल का उधगाटन किया और चल रहे कारे का नरिक्षिं किया गौर तलब है 12.16 लाक रुपई की लागत से लगाय जारे इस ट्यूवल का लाब आसपास के गाउं को भी मिलेगा इसके साथ ये गाउं निवासियों की पानी से जुड़ी समस्या भी हल हो जाएगी इस अफसर पर डॉक्टर राज ने कहा कि उनकी कोशिश रहती है कि वह हलका वासियों को पेशारी समस्याओं का पहल के अधार पर हल करवाएं इसके लिए सरकार की तरफ से ग्रांट की कोई कमी पेश नहीं आने दी जाती हुशारपूर आटो मॉबाइल में दूसरा कोविड वेक्सिंग टीका करन कैम्प अयुजित किया गया हुशारपूर आटो मॉबाइल हमेशा ही समाज भलाई के कारियों में बढ़ चवर कर हिस्सा लेता रहा है एमडी अच्वेंदर सिंग वे गुडप्रीत सिंग के दशा निर्देश उनसार कंपनी के सभी करमचारियों के लिए कोविड वेक्सिंग का लगा होना लाजमी है इसी सिलसले में अच्वरों में कोविड टीका करन केंप लगाया गया जिसमें करीब पचास करमचारियों का टीका करन किया गया पंजाब फाइट्स करोना अभ्यान के तहट मुख्यमंत्री कैप्टेन अमरेंदर सिंग ने वीडियो कॉन्फरेंस के माध्यम से समस्थ पंजाब वासियों को सभी स्वास्ते ने उमका पालन करके करोना वाइरिस से निज्जात पाने का संदेश दिया करोना वायरिस के खिलाफ टीका करन को बढ़ावा देने के उदेश से मुख्यमंत्री कैप्टेन अमरेंदर सिंग ने अलान किया कि 100% करोना के खिलाफ टीका करन करवाने वाले गाउं को 10 लाग रुपई की ग्रांड दी जाएगी मुख्य मंत्री द्वारा की गई घोशना का विधाय करुन डोगरा मिकी ने स्वागत करते हुए से सराहनिय कदम बताया वीडिपी ओ कार्याले तलवाडा में वीडियो कान्फरेंसिंग प्रोग्राम उपरांद विधाय करुन डोगरा ने कहा कि करोना वारिस की खिलाफ टीका करन एवं सभी स्वास्थे नयुमों का पालन करके ही हम इस समस्य से निजात पा सकते हैं प्रिशी विग्यान केंदर के डिप्री डारेक्टर डॉक्टर मनविंदर सिंग बैंस ने बताया कि पंजाग प्रिशी विश्व विद्याले की और से धान की सीधी बिजाई की सिफारिश की गई है जिसको बड़े स्तर पर पिछले वर्ष किसानूं की और से अपनाया गया था उन्होंने कहा कि उनिवर्सिटी की और से नई तकनीकों से किसानों को वाकिफ करवाने के लिए क्रिशी विज्यान केंद्र बाहुवल की और से धान की सीधी बिजाई संबंदी वेबिनार आयुज़ित किया गया डिप्री डारेक्टर ने कहा कि गिरते भूजल स्तर के मद्दे नजर पानी को संभालना समय की मुख्य जरुवत है उन्होंने बताया कि सीधी बिजाई की तकनीक को इस बर बड़े स्तर पर किसानों तक पहुंचाने के Лिए पंजाब प्रुशी वेश्व विद्याले क्षिव southwest किसान भलाई विभाग पंजाब की और से मिलकर प्यास किये जा रहे हैं उन्होंने कहा कि धान की सीधी बिजाई तकनीक से पानी वे लेवर की भी बच्चत होती है। ट्राफिक पुलिस के सहयोग से गौशाला बजार, अफगान रोड वे सब्जी मंडी में बिना मास्क लगा कर जा रहे लोगों को मास्क फिंट किये गए और लोगों को करोना के प्रती जब रुख किया गया। इस मौके पर रजीव महाजन वेरकिश सहारन ने बताया कि समीती की तरफ से अलग लग टीमें बना कर कारे किया जा रहा है ताकि लोगों को करोना महामारी से बचाया जा सके। उन्होंने बताया कि उनकी इस मोहम में ट्राफिक पुलिस का सरहानी सहयोग दिया जा रहा है जिसके लिए समीती उनका धन्यवाद करती है। अर्वीन गुल्यानी और अध्यापिका कमल दीप ने बताया कि करोना के चलते जिला प्रशासन ने वर्क फ्रॉंप होम के निर्देश दिया हैं लेकिन कोई भी बच्चा पढ़ाई से वंचित न रहे इसलिए अध्यापकों ने प्रते दिन जूम क्लास लगाकर बच्चों को स्लेबस के अनुसार पढ़ाया जा रहा है जिला मैजिस्ट्रेट कम डिप्टी कमिशनर अपनी इत्रियात ने खाद्य पदार्तों की रेडी लगाने वालों को रोजाना सुबह 11 बज़े से 3 बज़े तक रेडियां लगाने की छूट दे दी है उन्होंने कहा कि इस दुर समाजिक दूरी के नियम के पालन के साथ साथ सैनिटाइजर रखना भी अनिवारे होगा नगर कॉंसल मुकीरियां के वार्ड नंबर 11 की पार्षट पूनम रत्तु ने कॉंसल पर उनके वार्ड के साथ स्वतेला वहवार किया जाने का रूप लगाते हुए बताया कि पिछल सेवों को बेज़ जाना जरूरी नहीं समझा जा रहा हुए उन्होंने कहा कि कॉंसल अधिकारी सत्ताधारियों के इशारे पर काम कर रहे हैं और इसका खाम्याजा आम जंता को भूगतना पड़ रहा हुए उन्होंने कहा कि 2022 में होने वाले विधान सवत चुनावू में पर जटता लगा है कोविड महामारी के मद्दे नजर साओधी अर्व ने पिछले साल लगाएगे यात्रा प्रतिबंद को हटा दिया है साओधी अर्व के आंत्रिक मंत्राले ने गोशना की कि 17 मैई को सभी सी माउं वायू भूमी और समूद्र को पूरी तरह से खोल गया जाए जिने कोविड टीके मिले थे और जो 6 महीने से कम समय में संक्रमट से उबर चुके थे 18 वर्ष से कम उमर के नागरिक यात्रा कर सकते हैं यदि उनके पास वास्ते विमा पॉलिसी है जो कोरोना वायरस से संबंदित जोकिमों को कवर करती है इस्राइल के परधान मंत्री बें इस्राइली लोगों की सुरक्षा और शांती की बहाली होने तक हमास के खिलाफ कारवाई जारी रहेगी नेतन याहू ने कहा कि इस्राइली सेना को बड़ी काम्याबी हाथ लगी हा और इसलामिक जहाद के वरिष्ट कमांडर को मार गिरा है उन्होंने कहा कि हम सभी और आधतों के पीछे वज़ा है उनका डर बतादें कि 83 वर्षे इरानी व्यक्ति अमोहाजी पिछले 65 वर्षों से नहाए नहीं है क्योंकि उन्हें पानी से डर लगता है अमोहाजी इरान के रेगिस्तान में अकेले रहते हैं हलांकि वे अकेला नहीं रहना चाहते लेकिन उनकी इस गंदी आधत और शौंक के साथ उनके साथ कोई रहना नहीं चाहता अमों के पास अपना घर भी नहीं है वे गाउं के बाहर रेगिस्तान के गड़ों में रहते हैं इसके अलावा उन्हें ताजा खाना खाना भी पसंद नहीं है उन्हें साही का सड़ा हुआ मास ख अगर वे आज गंदे ना होते तो शायद जिवित ही ना होते अमेरिका में आतंकवाद के मामले में दोशी करार एक शक्स ने भरी अदालत में अपना दला काट लिया यह देकर अदालत में बैठे सबी लोग काम उठे मौके पर मुझूद पुलिस और लोगों ने शक्स को बचाने की कोशिश की लेकिन सफल नहीं हो सके अमेरिका के नॉर्थ डिकोडा के फारगों में हुई इस घटना के बाद कई सवाल उठ रहे हैं आखिर शक्स के पास नुकीला हत्यार मिला कैसे उसने पुलिस की मौजूदगी में यह खौफना कदम कैसे उठा लिया इस घटना वीर शेबा शहर में स्थेतिस क्लब ने वेन गुरेन युनिवर्सिटी के कई भारतिया उनुसंधान करता हूं को सुरक्षित ठिकाना उपलब कराया है ये सभी शात्र पिछले 17,000 फलस्तेन के हमलों के बाद से आश्रिया की तलाश में यहां वहां भटक रहे थे इस दोरान क्रिकेट क्लब के अध्यक्ष नुवार गुटकर ने कहा कि कलब में सभी का स्वागत है जिसे भी सुरक्षित पना चाहिए वो यहां आ सकता है उन्हें आगे कहा कि हमारे साथ कई भारतियानों संधान करता है रह रहे हैं जिनमें लड़के और लड़कियां दोनों शामिल हैं हम उन्हें हर संभव मदद मोहया कराने का प्रयास कर रहे हैं पदमश्वी पुरसकार से समानित और इंडियन मैडिकल एसोसियेशन के पूर राष्टर अध्यक्ष डॉक्टर केके अगरवाल का नधन हो गया 62 साल के थे पिछले कई दिनों से वें एम्स में भरती थे उन्हें एक सब्ता से वेंटिलेटर सपोर्ट पर रखा गया था अगरवाल एक हृद्य रोग विशेशक के और हाट केर फाउंडेशन आफ इंडिया के प्रमुख भी थे उन्हें 2005 में डॉक्टर बीसी राय पुरसकार और 2010 में पदमश्वी मिला था चीन और पाकिस्तान जैसे पडोसी देशों के साथ जारी तनाव की बीच देश की तीनों सेनाई अपने अपने मोर्चे पर मजबूती से डटी हुई है इसी बीच भारती नौसेना को परमानू हथ्यारों से लेसे 6 पंडूबियों की जरुरत है भारती नौसेना ने प्रशांत महासागर में बदलते रन्नीतिकार परदिश्य को देखते हुए क्याबनेट कमीटी ओफ सेक्योरिटी की और से अनुमोदे 30 वर्षे पंडूबी निर्मान यूजनों में बदलाफ करने के लिए केंदर सरकार से इजाज़त मांगी है नौसेना छे पारंप्रिक हमले वाले जहाजों का परमाणी संचालुत प्लेटफॉर्मों के साथ बदलाफ करना चाहा दी है भाजपा के वरिष नेता और जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यमंत्री प्रोफेसर चमनलाल गुपता का जम्मू के काटड़ा स्थित नरायना अस्पताल में नधन हो गया प्रोफेसर चमन जम्मू कश्मीर में शेरे डुगगर के नाम से जाने जाते थे उनके निधन से प्रदेश में हर कोई शोक में है जानकारी के अनुसार प्रोफेसर चर्मन करोना पॉजिटिव थे और कट्रा के नरायना अस्पताल में उनका इलाग चल रहा था उनके बड़े बेटे अनल गुपता ने बताया कि वे पांच मही को करोना पॉजिटिव आये थे जिसके बाद नरायना में उनका उप्चार चल रहा था जनकारी के अनुसार बक्करवाल डेरा कट्वा से किष्टवार की मढवा तहसील के नावापाची गाउं जा रहा था इस दुरान वे बरफ में फस गया सैने अधिकारों ने तुरंत रहात पार्टी चिंगाम पोस्ट को सुचित किया जहां से एक रहात टीम ने खराब मौसम के बीच कंधे पर समान उठाकर इस परिवार की तलास शुरू कर दी थी हिमाचल परदेश विष्व विद्याले ने 25 से 30 मही तक रखे सक्षातकरों को स्थगित कर दिया है बताने कि विश्व विद्याले ने 25 से 30 मही तक शिक्षकों के पद भरने के लिए यह तरीक रखी थी लेकिन करोना के बढ़ते केसों के चलते विश्व विद्याले को अपना यह फ्यासला वापस लेना पड़ा COVID-19 महामारी की जंग में सरकार वे प्रशासन का सहयोग करने के लिए निजिस संस्थाइम भी आ गया रही है CSE Academy हमीरपूर की और से COVID-19 संबंदी IES एवं टेस्टिंग प्रक्रिया के सुचारण संचालन के लिए एक वहन जिला रेट प्रो ससाइटी की अध्यक शिवं जलाधिश डेव श्वेता बनिक के माध्यम से स्वास्ते विभाग को सौंपा गया इस सबसे प्रदेव श्वेता बनिक ने कहा कि स्किल इंडिया के शेत्र में कारे कर रही CSE Academy का ये वहन सूचना, शिक्षा एवं अन्य गतिव इध्यों के लिए उप्योगी रहेगा